हेलो दोस्तों, welcome to D two agriculture. दोस्तों आज हम बात करेंगे एक इम्पोर्टेंट वैकेंसी की जो आया है Bank of Maharashtra के द्वारा। दोस्तों Bank of Maharashtra में Agriculture Field Officer की बहुत सारी वैकेंसी आई हुई है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा है, क्या एप्लीकेशन फ़ीस है एंड last date क्या है। दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले एंड बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलते रहे। तो ये है दोस्तों Bank of Maharashtra का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जिसमें specialist officer scale first and second की पोस्ट आई हुई है। तो आइए जानते हैं नंबर ऑफ पोस्ट कितना है। तो दोस्तों Agriculture Field Officer का टोटल हंड्रेड पोस्ट है जिसमें एससी का फिफ्टीन, एसटी का सेवन, ओबीसी का ट्वेंटी सेवन, ईडब्ल्यूएस का टेन एंड यूआर का फोर्टी वन है। तो इस तरह से टोटल हंड्रेड पोस्ट है। ओके दोस्तों, एज लिमिट यहाँ पर दिया हुआ है, एज लिमिट बीस से तीस साल के बीच रहना चाहिए। एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा। ओके दोस्तों, आगे देखते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन को। तो दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास फोर्थ ईयर का डिग्री होना चाहिए। किसमें? Agriculture में, horticulture, animal husbandry, veterinary science, dairy science, fisheries science, pisciculture, agriculture marketing and cooperation, cooperation and banking, agroforestry, forestry, agriculture biotechnology, food science, agriculture business management, food technology, dairy technology, agriculture engineering या सेरिकल्चर में आपका चार साल के डिग्री होना चाहिए जिसमें आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। उसी प्रकार fifty five percent S T, S C and O B C and P W D के लिए रिक्वायरमेंट है। ओके दोस्तों, एज लिमिट मैं बता दिया हूँ, एज लिमिट बीस से तीस साल का होना चाहिए। एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है मिनिमम बॉन्ड पीरियड। दोस्तों एक ये जो जॉब है एक प्रोजेक्ट के थ्रू दिया जा रहा है, इसलिए इसमें बॉन्ड दिए, बॉन्ड पीरियड है जो तीन साल का है। ओके दोस्तों, तीन साल का है ज्वाइनिंग के बाद से। ओके दोस्तों, एंड प्रोबेशन पीरियड दिया है टू इयर्स। ओके, एंड इसमें दिया हुआ है जॉब प्रोफाइल के बारे में डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं, यहाँ पर बहुत सारे दिया हुआ है। ओके दोस्तों, तो दोस्तों ये हो गया जॉब प्रोफाइल के बारे में। दोस्तों अब देखते हैं पे स्केल के बारे में। तो जो स्पेशलिस्ट ऑफिसर स्केल फर्स्ट है उसका पे स्केल तिरसठ हज़ार आठ सौ चालीस रुपया है एंड जो स्पेशलिस्ट ऑफिसर स्केल टू है उसका उनहत्तर हज़ार आठ सौ दस रुपया इसका पे स्केल है। दोस्तों नेशनलिटी की बात करें तो इंडियन नेशनलिटी होना चाहिए, मतलब ऑल इंडिया के जो कैंडिडेट है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब देखते हैं दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस। तो सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होना है। तो दोस्तों इसमें सिलेक्शन के लिए सबसे पहले IBPS के द्वारा एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा, ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा, उसके बाद इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। ओके दोस्तों, मतलब कि एक बार ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा, उसके बाद डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो दोस्तों इसका अगर कट ऑफ की बात करें तो जो जनरल है जनरल है उसके लिए 50 परसेंट इसका कट ऑफ रहेगा and S C S T O B C का ट्वेंटी फोर्टी फाइव परसेंट इसका कट ऑफ रहेगा। ओके दोस्तों, ये हंड्रेड परसेंट में है। ओके, आगे देखते हैं एग्जामिनेशन पैटर्न के बारे में देखते हैं दोस्तों, एग्जामिनेशन पैटर्न कैसा रहेगा। तो इसमें सिर्फ प्रोफेशनल नॉलेज पूछा जाएगा जो पचास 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 क्वेश्चन आएगा जो कि हंड्रेड मार्क्स का रहेगा और इसके लिए आपको एक घंटा मतलब साठ मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा। ओके दोस्तों, मतलब कि ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा जिसमें सिर्फ पचास क्वेश्चन आएगा और सौ नंबर का रहेगा। ओके दोस्तों, उसके बाद डायरेक्ट आप इसको क्वालिफाई करने के बाद आपको डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों एग्जामिनेशन सेंटर की, तो बहुत सारे एग्जाम सेंटर दिया हुआ है, जैसे कि बिहार में पटना, चंडीगढ़ में चंडीगढ़ है एंड छत्तीसगढ़ में रायपुर, इसी तरह से बहुत सारे यहाँ पर देख सकते हैं आप एग्जाम सेंटर दिए हुए हैं। अब देखते हैं दोस्तों एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। तो यहाँ पर U R, E W S and O B C के लिए एक हज़ार एप्लीकेशन फ़ीस है एंड जी एस टी चार्ज लगेगा आपको एक सौ अस्सी रुपया, तो टोटल आपको ग्यारह सौ अस्सी रुपया पे करना पड़ेगा। ओके दोस्तों, उसी प्रकार एस सी एस टी के लिए सौ रुपया इसका एप्लीकेशन फ़ीस है एंड अट्ठारह रुपया जी एस टी चार्ज लगेगा, तो टोटल इसको एक सौ अट्ठारह रुपया पे करना पड़ेगा। एंड जो P W B D candidate and women candidates है उसके लिए यहाँ पर फीस में छूट प्राप्त छूट है, यहाँ पर कोई फीस चार्ज नहीं लगने वाला है। ओके दोस्तों, एप्लीकेशन प्रोसेस की बात करें तो दोस्तों सबसे पहले आपको Bank of Maharashtra की ऑफिशियल साइट पर जाना है। वेबसाइट है W W dot bank of Maharashtra dot in पर क्लिक करना है। उसके बाद कैरियर में जाना है, रिक्वायरमेंट प्रोसेस, उसके बाद एक नए पेज ओपन होगा जिसमें specialist officer in scale and first and second 2021-22 को क्लिक करना है। उसके बाद आपको अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है। ओके दोस्तों, क्लिक करने के बाद एक न्यू रजिस्ट्रेशन का पेज खुलेगा जिसमें आपको नाम, contact detail and email ID भरना होगा। जिसके बाद आपको एक provisional registration number and password आपको डिस्प्ले होगा एंड जो फाइनल जो रजिस्ट्रेशन नंबर एंड पासवर्ड है आपके जो ईमेल या रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आपको दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों उसको लॉगिन करके आपको अपने सारी डिटेल फिल करके आपको सबमिट करना है। ओके दोस्तों, उसके बाद सबमिट करने के बाद आपको फीस पेमेंट करना होगा। आपको बता दिए फीस कितना कितना है, उसको आपको पे करना है ऑनलाइन। दोस्तों अब देखते हैं इसका last date कब है। तो इसका स्टार्टिंग डेट आज से स्टार्ट हो गया है एक नौ दो हज़ार इक्कीस से एंड last date है उन्नीस नौ दो हज़ार इक्कीस को इसका last date है। ओके दोस्तों, जो ऑनलाइन एग्ज़ाम है एंड जो ग्रुप डिस्कशन या इंटरव्यू का डेट अभी नहीं दिया हुआ है वो आपको बाद में पता चल जाएगा। ओके दोस्तों, आगे देखते हैं पेमेंट, पेमेंट कैसे करना है फीस का। तो पेमेंट दोस्तों ऑनलाइन मोड ही है, through debit card, credit card या इंटरनेट बैंकिंग के द्वारा आपको पेमेंट करना है। दोस्तों अप्लाई करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एंड वीडियो के पीडीएफ के लिए हमारे Telegram channel D two agriculture से आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ओके दोस्तों, आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब जरूर करना। ओके दोस्तों, thank you.